Okay guys, स्वागत है आप सभी का आज के वीडियो में। स्टार्ट करते हैं वीडियो को, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है और यहाँ पे हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही बढ़िया, एक बहुत ही अच्छा सेटअप यहाँ पे बन रहा है। उससे पहले यहाँ पे बता दूँ, किसी भी तरह का कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप इस चीज़ को एक डिस्क्लेमर समझो, नो रिकमेंडेशन एट ऑल। ये मेरा पर्सनल व्यू पॉइंट है और यहाँ पे मैं जो है अपना पर्सनल व्यू पॉइंट आपके साथ जस्ट शेयर कर रहा हूँ फॉर एजुकेशनल पर्पस, कोई कॉल टिप या रिकमेंडेशन नहीं प्रोवाइड कर रहा हूँ। प्रॉपर एनालिसिस करने के बाद ही कुछ करना। सब्सक्राइब कर देना चैनल को, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना। सेकंड चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पर भी लगातार जो है इंपॉर्टेंट वीडियोस आते रहते हैं। एंड यहाँ पे इस चैनल पे यू फाइनेंस एंड मी पे कल शाम सात बजे एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो ऑलरेडी आ चुका है। अभी टाइम नहीं हुआ इसीलिए यहाँ पे वीडियो अपलोडेड नहीं है, लेकिन वीडियो आ चुका है, आप जा करके ज़रूर देखना। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, वो भी बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी उस पर डिस्कस किया हुआ है। यहाँ पे हम आगे बात करते हैं तो टेलीग्राम चैनल ज़रूर से ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे लगातार आपको अपडेट्स मिलते रहते हैं कि कौन सा स्टॉक कैसा परफॉर्म कर रहा है, किसमें आगे कौन सा स्टॉप लॉस हम ट्रेल करेंगे, कौन सा टारगेट अचीव हो रहा है, सब कुछ हम बात करते हैं। गिफ्ट निफ्टी कैसा परफॉर्म करने वाला है, कल का मार्केट कैसा रह सकता है, सब कुछ यहाँ पे डिस्कशन होता है, तो ज़रूर से आप सब्सक्राइब करना। एंड इसके साथ bell icon bell icon sorry, इसमें जो है आप नोटिफिकेशन ऑन करके रखना ज़रूर से। एंड यहाँ पे TWITTER पे भी आप ज्वाइन हो सकते हो, फॉलो कर सकते हो। यहाँ पर जो है आपको इन सब का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर चैनल के अबाउट पे मिल जाएगा, जा करके देख लेना। यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं एंड हम बात करने वाले हैं solar industries के ऊपर। solar industries में एक बहुत अच्छा पैटर्न दिख रहा है, आपको देखने से भी समझ में आ गया होगा कौन सा पैटर्न है। Very simple symmetric triangle pattern या फिर आप सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न जो कहोगे। यहाँ पे क्या हो रहा है आप देखो, नीचे गया ऊपर गया, नीचे गया ऊपर गया, नीचे गया ऊपर गया। अगर इसको मैंने पूरा ऐसे मिला दिया तो this is symmetrical triangle. And यहाँ पे जो है कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज़्यादा हो रहा है और वॉल्यूम्स लगातार गिर रहे हैं। अगर आप यहाँ पे ध्यान से वॉल्यूम्स को देखोगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो वॉल्यूम्स जो है वो लगातार गिर रहे हैं। जब वॉल्यूम्स लगातार यहाँ पे नीचे आ रहे हो, इसका सिंपल मतलब ये होता है कि यहाँ पे जो है बहुत सून एक बहुत हैवी वॉल्यूम से ब्रेकआउट यहाँ पे एक्सपेक्टेड है। ओके, एंड यहाँ पे मैं बहुत जल्दी बात करूंगा स्टॉप लॉसेस एंड टारगेट्स के बारे में। एंट्री मैंने जो है फिलहाल के लिए यहाँ पे लगा रखी है, बट इस पे आप जो है एंट्री तब भी कर सकते हो जब इसका ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट हो, लेकिन आ, मुझे बेटर लगता है कि मैं थोड़ा पहले ही एंट्री कर लूँ, क्योंकि यहाँ पे कंट्रैक्शन जितना बढ़ेगा ब्रेकआउट के बाद एक बड़े कैंडल बनने का चांस उतना रहेगा। मान लो यहाँ पे चार से पाँच दिन और यहाँ पे कंसोलिडेशन होता है एंड इस चार से पाँच दिन कंसोलिडेशन के बाद एक ब्रेकआउट आता है, ठीक है। और वैसे भी मुझे लगता है ज़्यादा दिन टाइम नहीं लगेगा आई थिंक ब्रेकआउट होने में। एक ब्रेकआउट आता है तो ये जो ब्रेकआउट होगा ना, इस ब्रेकआउट का कैंडल बहुत बड़ा होगा। मैंने अदानी टोटल गैस में भी सेम पैटर्न के बारे में डिस्कस किया था, उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रैक्शन था। अगर आप एक बार मैं आपको अदानी टोटल गैस का चार्ट दिखाऊं, कोई रिकमेंडेशन नहीं है, पहले बता दूं, आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने आपको बोला था कि फर्स्ट टारगेट कुछ इस जगह पे रहने वाला है, जो मेरा फर्स्ट टारगेट है वो कुछ इस जगह पे रहेगा, जो आपको ये लाइन दिख रहा है, ठीक है, इस जगह पे हमारा फर्स्ट टारगेट रहने वाला है। उसके बाद यहाँ पे देखो मैंने वीडियो बनाया, उसके बाद अगले दिन ही एक अच्छा सा ब्रेकआउट आया और वॉल्यूम देख सकते हो कितना वॉल्यूम है एंड इसके साथ कैंडल कितना का बना था वो भी देख सकते हो, साढ़े चार परसेंट का कैंडल क्लोजिंग है। अगर आप देखोगे ड्यूरिंग द डे तो ये सात आठ परसेंट भी ऊपर गया था। तो यही चीज़ है कि इसमें कॉन्ट्रैक्शन जो है वो बहुत ज़्यादा था। अगर आप देखोगे यहाँ पे कंसोलिडेशन, बहुत टाइट कंसोलिडेशन हो रहा था यहाँ पे, तो वही चीज़, और वॉल्यूम, वॉल्यूम भी आप देख सकते हो कितना कम हो गया था। तो वही चीज़ मैंने आपको यहाँ भी बताया हुआ है, सेम चीज़। वापस से आ जाते हैं यहाँ पे solar industries में और यहाँ पे भी सेम चीज़ है। सबसे पहले बात करते हैं स्टॉप लॉस की। तो स्टॉप लॉस यहाँ पे जो है इस एंट्री पॉइंट के बेसिस पे स्टॉप लॉस मेरा कुछ इस जगह पे रहने वाला है विच इज़ सिक्स ट्रिपल फाइव, ठीक है। आप चाहो तो स्टॉप लॉस यहाँ पे सिक्स टू फाइव एट पे भी रख सकते हो, बट मुझे कोई लॉजिक नहीं लगता है क्योंकि ये जो एक स्विंग लो है, ठीक है, और ये दूसरा स्विंग लो है। मैंने, मैं इस स्विंग लो के नीचे भी रख सकता था, बट मुझे लगा कि एक आपको स्पेस देना होता है थोड़ा स्टॉक को चलने के लिए, एकदम ही नीचे आपको स्टॉप लॉस कभी नहीं लगाना होता है। खैर ये स्टॉप लॉस जो है काफ़ी छोटा लग रहा था मुझे और यहाँ पे मैंने इसीलिए अराउंड साढ़े चार परसेंट का ये स्टॉप लॉस है, फोर पॉइंट थ्री फाइव परसेंट, मतलब चार परसेंट का स्टॉप लॉस है और काफ़ी छोटे स्टॉप लॉस के साथ आपको एक अच्छा बड़ा टारगेट मिल सकता है। अगर एक और चीज़ आपको स्टॉप लॉस के केस में बता दूं, ये चीज़ मैं आपको वीडियो पे अपडेट भी कर दूंगा, टेलीग्राम पे भी अगर आप ज्वाइन होगे तो आपको ये अपडेट मिल जाएगा। अगर इस लाइन के नीचे, ये जो लाइन है जहाँ पे ये लगातार आप देख रहे हो जो सपोर्ट मिल रहा है, इसके नीचे हमें क्लोजिंग मिल जाती है, ठीक है, और उसके बाद कंफर्मेशन मिल जाता है, तो मैं उसे एग्जिट कर दूंगा वेदर मेरा स्टॉप लॉस हिट हुआ या नहीं हुआ। इसका मतलब दो होगा सिंपल कि पहला यहाँ पे मोमेंटम खत्म हो गया, मतलब ये पूरा सेटअप बेकार हो गया, एंड दूसरा यहाँ पे जो है ये साइडवेज हो जाएगा एंड यहाँ पे जो है it takes time to again hit. मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ हिट नहीं होगा, हो सके, हो सकता है, बट हम बात कर रहे हैं मोमेंटम की, यहाँ पे मोमेंटम से हिट होगा। अगर यहाँ पे अच्छा बड़ा कैंडल बना तो फर्स्ट टारगेट तो आंख बंद करके आ जाएगा मुझे लगता है, एंड सेकंड टारगेट भी मुझे लगता है बहुत ही जल्द आ जाएगा। तो हम इस मोमेंटम की बात कर रहे हैं तो वो मोमेंटम खत्म हो जाएगा अगर, अगर इस लाइन के नीचे, इस ब्लैक लाइन के नीचे हमें क्लोजिंग और कंफर्मेशन मिल गया, ठीक है। वो मैं आपको सब अपडेट कर दूंगा, टेलीग्राम चैनल इसलिए कह रहा हूँ आप ज्वाइन कर सकते हो। एंड uh, इसके साथ ही यहाँ पे आगे बढ़ते हैं एंड uh, अब टारगेट्स के बारे में बात करते हैं। फर्स्ट टारगेट इज दिस, काफ़ी मैंने छोटा टारगेट रखा हुआ है। आप इसमें स्विंग या पोजिशनल दोनों देख सकते हो, ठीक है। अगर आप पोजिशनल जाना चाहते हो और थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस आप रख सकते हो तो कोई दिक्कत नहीं है। बाकी मेरा स्विंग एंड पोजिशनल के लिए दोनों स्टॉप लॉस फिलहाल तो यही रहने वाला है। एंड टारगेट वन तो ये रहेगा ऑब्वियसली, टारगेट टू ये रहेगा सेवन थ्री सिक्स सेवन, एंड जो टारगेट थ्री है वो मेरा रहेगा थोड़ा दूर विच इज़ अराउंड all time high which is seven eight three nine. और अगर आप यहाँ तक गेन्स देखोगे कितने परसेंटेज का गेन हो रहा है, पीछे से आवाज़ आ रही है तो I am very sorry for that. Gains देखोगे तो 14.44% मतलब 15% का गेन हो रहा है approximately with with a 4% stop loss, तो काफ़ी अच्छा है। एंड इसके बाद, इसके बाद भी यहाँ पे जो है काफ़ी अच्छा मोमेंटम हमें देखने मिल सकता है क्योंकि ऊपर कोई भी लेवल्स नहीं है। तो इसके बाद मैं जो है ट्रेलिंग स्टॉप लॉस को ही सिर्फ यूज़ करूँगा और उसके बाद जैसे जैसे ये ऊपर जाएगा मैं उसके साथ ट्रेंड के साथ राइड करूँगा। तो ये चीज़ है। बाकी एंड करते हैं वीडियो को, टाइम टू टाइम मैं इसके ऊपर अपडेट भी आपको करता रहूँगा। आप बस ज्वाइन करना है आपको, रिकमेंडेशन मैं नहीं दूंगा, ये बात आप पहले ही समझ लो। एंड करते हैं वीडियो को और मिलते हैं किसी और वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। डिस्क्लेमर, कोई भी रिकमेंडेशन नहीं था। Bye bye and thanks for watching.